हेलो दोस्तों, मैं यूसुफ फिर हाजिर हूँ पोल्ट्री फार्मिंग के एक नए समस्या के साथ। ये जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, ये स्पेशली आप लोगों की डिमांड पे मैं बता बना रहा हूँ। आप लोगों ने कहा कि अब लंगड़ेपन पे एक वीडियो बनाइए, बहुत परेशानी होता है। तो ये जो लंगड़ेपन का जो समस्या है वो बहुत कारणों से होता है। तो इस वीडियो को आप देखिए और जानिए, और स्किप कर करके देखिएगा तो कोई समझ में नहीं आएगा। क्या है कि ये जो वीडियो है, जैसे लंगड़ेपन किन किन वजहों से आता है उसको मैं बताऊंगा, और उसको दूर कर कैसे किया जाता है उसको भी मैं बताऊंगा। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इसके बारे में। बच्चा जो है सो एक फार्मर जब चूजा लाता है, उसके बाद जो आप देखते हैं कि किस प्रकार बच्चे उछलने कूदने लगते हैं, और उसी उछल कूद में दो चार बच्चों का जो है सो पैर मुड़ जाता है या टूट जाता है, तो उसका कोई उपाय नहीं होता, वो टेढ़ा ही सेट होता है। क्योंकि जैसे देख लीजिए कि आपका या हमारा पैर टूटता है तो हम लोग उसको प्लास्टर करा करके ठीक करा लेते हैं, लेकिन मुर्गा का तो ये समस्या को हम लोग दूर नहीं कर सकते, प्लास्टर नहीं कराते, वो लाइफ टाइम के लिए टेढ़ा ही सेट हो जाता है। लेकिन उसके बाद जो है सो एक सप्ताह के बाद बच्चा अगर घुटने के बल चलने लगे या लंगड़ा करके चलने लगे, और बहुत सारे अगर इस प्रकार का लंगड़ा के चलने लगे, तो आप उसको गौर कीजिए कि ये जो लंगड़ापन है वो एक कारण ये हो सकता है कि जो बर्ड में है वो गाउट का तो समस्या नहीं आ गया, लेकिन अगर गाउट का समस्या है तो सबसे पहले अगर आप गाउट को अगर ठीक करेंगे तो ये लंगड़ापन का जो ये समस्या है वो दूर हो जाएगा। क्योंकि कोई भी परेशानी हो एक फार्मर के लिए सबसे पहले जो हो रहा है उसका कारण को समझने का कोशिश करें, या आपके अगर फार्म में हो तो उसका कारण को समझ के उसको दूर करने का कोशिश करें। या एक कारण ये भी हो सकता है तो कि फीड में कैल्शियम का अगर कमी हो तो ये कारण हो सकता है। आप कारण को समझ करके उसको दूर करें। उसके बाद जब भी अगर फार्मिंग में देखें कि दो चार छः आठ दस बर्ड अगर लंगड़ा करके या लकपका करके चलने लगे, और ये दस दिन के बाद बारह दिन के बाद अगर ये समस्या अगर आपके यहाँ दिख रहा है तो उसका सबसे मेन कारण ये होता है कि जनरली जो मैं देखा हूँ, जो मैं अनुभव किया हूँ, वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि ये जो समस्या है ये बी कॉम्प्लेक्स का कमी के वजह से ये समस्या होता है। तो आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो भी मैं कारण आप लोगों को बताते जा रहा हूँ उसका आगे मैं आपका सॉल्यूशन बताते जाऊंगा। और उसके बाद जैसे मान के चलिए अगर ये समस्या दो चार हो रहा है तो बी कॉम्प्लेक्स का कमी के वजह से होता है, लेकिन अगर उसके बाद अगर फिर अगर लगे कि 50% बर्ड अगर अचानक बैठ गए या चल नहीं पा रहा है, तो उसका एक कारण ये भी हो सकता है कि जो है सो बर्ड में टॉक्सिसिटी आ गया। क्या है कि टॉक्सिसिटी होने के बाद जो है सो बर्ड एकदम कमज़ोर हो जाते हैं, तो इस प्रकार का समस्या देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आप जब भी आपके फार्म में अगर इस प्रकार का दिखे और ये समस्या लगे तो उसका कारण को समझने का कोशिश कीजिए कि ये जो समस्या है और उसका कारण क्या है, क्योंकि अगर जब तक आप कारण को नहीं समझेंगे, नहीं जानेंगे, तब तक उसका इलाज करना बहुत मुश्किल है। सबसे पहले तो अगर आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो Johar Poultry YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके उसका बगल का बेल बटन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे फार्मिंग से रिलेटेड जानकारी आप लोगों को हमेशा अपलोड होता रहेगा और मिलता रहेगा। हाँ, तो अब बात करते हैं इलाज के बारे में। आपने पीछे देखा कि जो लंगड़ेपन का समस्या होता है उसका कारण क्या-क्या है। सबसे पहले तो वो कारण दूर कर दीजिए, वो समस्या ही दूर हो जाएगा। तो अब बात करते हैं कि सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये समस्या जो है सो होना, उसके बारे में मैं बता रहा हूँ। तो जब भी आप बर्ड लाएं तो जैसे ही एक सप्ताह का हो फर्स्ट वैक्सीन दे दे, उसके बाद जो है आप हमेशा एक नियम बना ले कि जैसे ही फर्स्ट वैक्सीन दे, जनरली पोल्ट्री फार्मर जो है सो छठे दिन एफ वन का वैक्सीन देता है। एफ वन वैक्सीन देने के 24 घंटा के बाद जो है सो एक दवा का आप यूज कर ले, वो मैं बता रहा हूँ। ये जो है वो जनरली वेटनरी के लिए जो आता है, ये जो दवा है बी कॉम्प्लेक्स, ये सस्ता भी पड़ता है और 3 दिन इसका कोर्स करा दे। ये जो समस्या है, अगर मान के चलिए अगर टॉक्सिसिटी ना हो, गांठ ना हो या और कोई कारण ना हो, तो अगर ये दवा को अगर आप जो है सो 3 दिन अगर आप इसका कोर्स करा देंगे तो ये समस्या जो है सो एकदम नहीं होता। ये जो मैं अपने फार्मिंग में 3 दिन इसका कोर्स करा देता हूँ तो ये समस्या लगभग ना के बराबर आता है। अब बात करते हैं कि आगे जो मैं आप लोगों को कारण बताया उन कारणों को कैसे दूर करें। ये जो कारण है जो सबसे पहले जो है सो जनरली जो आप छोटे एक सप्ताह के बर्ड होते हैं उसमें अक्सर जो अगर लंगड़ेपन का समस्या वो एक दो में नहीं होता है, वो कम से कम 10% 20% जो है सो घुटने के बल चलने लगते हैं। और ये समस्या जो है सो लंगड़ापन उस समय जो होता है वो जनरली गाउट के वजह से होता है। तो गाउट का दवा अगर आप चलाएंगे तो वो समस्या दूर हो जाएगा। लेकिन अगर फीड में कोई प्रॉब्लम हो, कहे कि जनरली ये भी देखा गया है कि फीड में जो प्रॉब्लम होता है उसके वजह से भी ये लंगड़ेपन का समस्या है। तो इसमें दो चार को नहीं होता है, लगभग मान के चलिए अगर आपके पास 1000 बर्ड हो तो मान के चलिए कि 200, 300, 400, 500 बर्ड एक साथ बैठ जाएंगे।
अगर लगे कि नहीं सो फीड के वजह से ये समस्या हो रहा है, तो सबसे पहले तो आप फीड चेंज कर दें, चाहे कोई भी ब्रांड का हो। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये फीड हो वो फीड हो, ये ख़राब है वो अच्छा है, वो मैं नहीं कह रहा हूँ। मेरा कहने का मतलब है कि अगर लगे कि फीड के वजह से ये समस्या हो रहा है तो आप जो है सो फीड एक बार चेंज करके देखें। तो जनरली जो मैं अनुभव किया हूँ, जो मेरे साथ भी ये चीज़ हुआ, ये आपके साथ हुआ है ऐसा बात नहीं है, वो मेरे साथ भी ये समस्या हुआ। तो इसके लिए जो है अगर लगता है मुझे कि नहीं फीड की वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है, फीड में चेंज कर दो तो वो ठीक हो जाता है। गाउट की वजह से होता है तो गाउट का दवा चला देता हूँ। लेकिन अगर टॉक्सिसिटी का वजह से अगर हो रहा हो तो या तो फार्म में आपका गैस बन रहा है तो ये समस्या हो सकता है, या फीड में कोई प्रॉब्लम हो तो ये समस्या हो सकता है, और नहीं तो जनरली बहुत बार होता है कि चूजा में भी ये समस्या होता है। बहुत बार चूजा भी ऐसा आ जाता है जो कि लंगड़ापन, छोटा बड़ा ये समस्या होता है। तो जो भी लगे आप फार्मिंग करते, मैं आपका फार्म देखने नहीं गया हूँ या मैं आपको कोई दवा रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप फार्मिंग करते हैं तो ये जान लीजिए कि जब भी लगे कि जो मेरा बर्ड में लंगड़ा हो रहा है और एक दो हो रहा है, जैसे पहले मैं आप लोगों को बताया हूँ कि अब बच्चा लाए, दो चार का पैर टूट गया, पैर टेढ़ा हो गया, तो वो तो घर होता है। उसके लिए सबसे आसान उपाय है कि फार्म में एक कोना बना लें, उसमें उस तरह का बच्चे को रख दे और उसका खिलाए पिलाए, तो ये समस्या जो है सो दूर हो जाएगा। लेकिन जो अगर बड़े स्तर पे हो रहा है तो उसका कारण को समझिए कि ये हो क्यों रहा है, समझने का कोशिश कीजिए। क्या है कि आपका फार्मिंग में आप करते हैं या आपका स्टाफ करता है, तो आप खुद जाए, विजिट करें और समझने का कोशिश करें कि ये समस्या आखिर हो क्यों रहा है। जो भी लगे कि इस कारण से हो रहा है तो उस कारण को या उस वजह को दूर कर दे। तो जनरली या अधिकतर देखा गया है कि बी कॉम्प्लेक्स दवा चलाने के बाद ये समस्या दूर हो जाता है। लेकिन अगर लगे या हो कि नहीं सो ये जो समस्या है गाउट की वजह से हो रहा है, तो गाउट के समय ये जो है सो बी कॉम्प्लेक्स का यूज ना करें, या हो सके तो अपने बगल का डॉक्टर से या पुराने फार्मर से ये समस्या को बताएं और समझे, उसके बाद उसका उपाय करें। लेकिन सबसे आखिर में मैं कहूँगा कि जनरली जो मैंने आप लोगों को बताया कि फर्स्ट वैक्सीन देने के बाद जो मैंने अभी दवा बताया बी कॉम्प्लेक्स, याद रखिएगा बी कॉम्प्लेक्स का दवा का जो है आप तीन दिन यूज करेंगे तो ये समस्या जनरली जो आता है लंगड़ेपन का समस्या वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। और अगर लगे कि नहीं लंगड़ेपन उसके बाद भी आ रहा है तो सेकंड वैक्सीन देने के बाद भी जैसे चौदह दिन, बारह दिन में फार्मर वैक्सीन करता है, उसके बाद भी अगर आप ये दवा को, मैं फिर से आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये जो है बी कॉम्प्लेक्स, मैं ये इस कंपनी का रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कोई भी एक बी कॉम्प्लेक्स हो उसको आप फर्स्ट वैक्सीन के बाद या सेकंड वैक्सीन के बाद, कहे कि ध्यान दीजिए कि वैक्सीन करने के बाद जो है सब बर्ड कमज़ोर होते हैं, वो वैक्सीन टीका है, टीका लगने के बाद जो है सो कमजोरी आता है उनके साथ शरीर में, तो ये समस्या जो है होता है। लेकिन इस प्रकार का अगर दवा आप चलाएं, इम्यूनिटी का कोई भी दवा चलाएं, तो ये समस्या जो है सो जनरली नहीं देखा जाता है। तो चलिए, मेरा वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और इसी प्रकार इस चैनल पे अपना सपोर्ट बनाए रखें। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए समस्या के साथ, ठीक है।